तो जो नाईलोन खमण नुग किरू तमार पर्फेक बन शेने, तो ज तमार नाईलोन खमण एक डम पर्फेक बन शेने, एटली हाइटे होवा चता है, तमें स्पोंजीक इटला बहिनाचीते जोई शको छो, तो आजे अमदावादना स्पेश्चल नाईलोन खमण के जे दास तो चलो तेनी रेसिपी जोईए तो आजे गुजराती ट्रेडिशनल रेसिपी मा आपने अमदावादना नाइलोन खमणनी रेसिपी जोशू अने अहीं आपने बाहर नो बेसन लेवानों छे गर्नो बेसन नहीं जाले अने तेमें 800 ग्राम लिधो छे तो आवातनों खास ध्यान राखवानों छे के बेसन आपने बाहर नोज लेवानों छे जो तमे घर्नो लेशो ने तो तेमा परफेक्ट रिजल्ट नहीं आवे एसी टका जेटलूँज रिजल्ट आऊशे आजे आपने बेटर जेटलू सरस बनावी शुने के ढोगला एकदम परफेक्टर बन शे अन्ने तमे जोई शको छो क्या आवा लम्स नर रहे ए माटे आपने लोट ने चालवो खुब जरूरी चे चो तमे चाल शुने तो तमारो एक एक कन लोट नो छुट्टो थैने एकदम आम मुलायम बनी जशे लोट तो लोट बधुए चलाए गयो छे अन्ने हवे तेन आपने आवीरित एक हाईट वाळ वासन लेवानू छे के जेन आपने गुजराती मा तव पेली कही है जी आव मोट्टू वासन लेवानू अन्ने तेमा आपने आ बेसन नो लोट एड करी श तो अही में छेने बाहर मन तो गाई छाप बेसन छेने तेनो जूस करियो छे अही में 50 गराम खान एलेके 5 टेबल स्पून खान ली दी छे अरदी चमची जेटली हरदर अन्ने 3 फोर्टी स्पून जेतलू मीठू लेवानू छे अन्ने एक कप जेतलू पाणी लेवानू छे तो एक कप माथी में पोना कप जेतलू पाणी नाख्यू छे अन्ने हवे लोटने मिक्स करवानू छे थोड़ो मिक्स थाई जाए त्यार बातफरी थी आपने जे पाणी बाकी राख्यू छे ते एड करिशू ले एक कप जेतलू पाणी एड करियू छाही तम्ये जो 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 के measurement साथे तम्हें खमण बनावशों ने तोज तमारा नायलोन खमण एकदम परफेक्ट थाशे हवे खिरूने एटलू सतत तम्हें 3-4 मिनिट माटे फेटो के तेनो color change थाई जाएने एकदम fluffy बने तो एक कप पाणी नाखिने में एकदम तेने 4 मिनिट माटे आवे रिती सतत मिक्स करियो छे एटले तेनो color पन चेंज थाई गियो अने एकदम fluffy अने हलबू बनी गईयो छे तो तम्हें जोई शको छो तो आवे रिते खिरू color change थाई त्या सुधी आपने मिक्स करिशू अने हवे तेम आपणे 5 टेबल स्पून जेटलू तेल नाकिशू अहीं में शिंग तेलनो उप्योग करियो छे औने 1 टेबल स्पून जेटला लिमूना फूल एड करिशू तो बावातनों खास द्यान राखू कि अहीं आपने लिमूनो रस के बिजु काई पन अधर खटाश वड़ू याड नती करवानू लिमूना फूल जेड करवाना छे औने तेने पन आपने मिक्स करवाना छे तो तेने पन सतत आपने 3-4 मिनिट माटे मिक्स करिशू एटले बद दाज चे लिमूना फूल छे तेमा गड़ी जाई औने एक दम फ्लफी एव खिरू रेडी थाई जाई औने त्यार बाद हीमे टाटानों सोडा लिदो छे तो तेने वू एक टेबल स्पून जेटू एक लोग वासन मा लाव छू औने 1-4 cup जेटलू में पाणी लेदू छे तो 1-8 cup जेटलू तेमा थी पाणी यूस करीशू औने सोडा पाणी ने मिक्स करीले वानू छे आ प्रोसेस नू पने एक रिजन छे तेमू तमने जणाविश औने जू आविरीते छे ने फरचान मा आविरीते प्लेट यूस थतती होई चे परन्त आपने घर बनाविए तो कोई नी पासे होई अने न पन होई तो आपने गर्नू जेका आव उंडू वासन अटले के हीमे तपेली लिदी चे अन्ने तेनी आयट तमे जोई शको छो नाव आयट वड़ा वासन मा जाजे आपने बनाविशू अटले तेमा सारी एवी जाली पन बन भन छे अने पन थशे अवे जे आपनों खीरू छे तेमा सोडा वालू पाणी वालू बेटर नाखी देवानू छे अन्ने फरिती में वन फोर्टी स्पून जेटलो सोडा लिदू होतो अने तेमा पन जे आपने वन बै एट कप जेटलो पाणी बचावियो तो तेमा मिक्स करीने में ते जे आड करवानू कहिँ छे अन्ने फरिती थोडू खीरू मने थीक लागे छे अटले अर्धा कप जेटलों पाणी एड करीश अटले खीरू बनावा माटे आपने पोणा बेक अपन जरूर पडशे अन्ने खीरू तम्ये जोईशको छो कि आव एकदम फलफी थाई जवु जरूरी छे अवे आखिराने जे आपने ग्रिस करेलू वासन छे तेमा एड करीशू अन्ने तेने पातरिस थी चालिस मिनिट माटे एकदम फास्ट गेस पर्श टीम करीले शू अन्ने त्यार बाद तम्ये जूओ तेने में 10 मिनिट माटे ठंडा करीली था आता आने थोड़ थोड़ा इवा गरम चे किमके आइट माँ छे ने एटले थोड़ा इवा गरम अशे जो तम्ये राउंड प्लेट माँ कर्शो ने तो ते 10 मिनिट माँ आराम थी ठंडा थे जशे अन्ने तेने अवे नाइफ नी मदद थी तेने फर्ते थी आवरी ते काड़ी लेवा नाचे अन्ने तेने आपणे वासन थी रेमव करवानुँछे अन्ने तमे जोई शको छो के एक दम हाइट वाड़ा होवा छता आए केटला ते स्पोंजी बहिना चे अन्ने एक दम वजन आपपा छता आए ते एक दम एनी एस साइज मा पाचा आवी जाई चे एटले आपड़ा ख आउण मामे कट करिऊ छे अन्ने एक दम हाइट वाड़ा होवा ते तेने वुम्प फरीथी अलग थी कट करिश तो आवरी ते आपणे चार पाड़ करिशू and तमें आविरी तें आड़न हो राखे, तेने फर्र तेरे अपना कट करींषे 0, 20 म. केम के तमें रेडी मेट, सब्सक्र हैं, तो लें ऐख पısर्ष कमित्यक हो, तफे थे마 on the color of你们, is looked for suppose, अने तेना साइड ना कोनर आपने काढ़ी लेशो ने त्यानु पन आपने एक यूज करीशू त्ये पनु तमने पाचल थे कईश तो आवे आवे रिते आपने मोट्डाज पीसिस माँ खमणने कट करवा ना छे केम के तामे रेडिमेट खमण जो तो त्यानी साइज केवी अल केर कलर ना डोटावी जाए छेले पाणे माँ डिजोल करीन पचित तेने आपने यूज करवानू तो एक नोन स्टिक पेन लेशू अने तेमा पाच कैबल स्पुन जेटलो शिंग तेल लेशू अने तेल गरम थाईचे ने त्या सुधीम आईमे पंदर ग्राम जेटला लिल दाना चार्थी पाच तिक खामर्जा चार्थी पाच आदूनी स्लाइज लिती छे अड़धाली मुनो रस एड करीशू अने जे आपने खमन ना टुकडा साइड ना निकलिया आता तेने तेमा एड करीने एक सरस मजा ले खमन साथे खवा एवी खाटी मीठी चतनी एड करी लेशू तमे जोई शको छो तेननु टेक्षर केटली मस्त येवी चतनी खमन नी रेडी थेगी छे तमे जे साधा खमन खाटा तीखा खमन आवेशे तेनी साथे पन तमे आ चतनी खाई शको छो अवे साइड मा प्रुतियल गरम थाईच ता तेमा बेचमचे जेटली रायता तड़ा वीशू अने जेवी रायता चड़े एडले 15-20 मिठाली मड़ा ना पान एड करीशू अने हवे 4-5 तिखा मर्चान ना थोड़ा मोटा एवा टुकडा एड करीशू अने 3-4 ती स्पून जेटली हींग तमे 2 चमचे जेटली पण हींग अहीं लाई शको छो चेवो तमने हिंग नो स्वाद गमे अने 2 टेब स्पून जेटली खांड लेवानी छे अने खांड ने आपने थोड़ी वाराड लेके 20 सेकंड माटे जायुरी ते तेलमा मिक्स करीशू अने त्यार बादा पाणी वालो अहीं गल्योएवो वगर करवानू छे तो एक कप जेटलू पाणी नाखीश अने सेच खांड ओगले एटलू जा अपने तेने कोक करवानू छे तो वगार उखली गयो छे वे खांड उगली गयी छे अने आब दोज वगार आपना बनेला खमण उपर याड करीशू थोड़ा धाना भवरा विदेशू उपर थी लिला नाड येर नू चेन अथवा सुका नाड येर नू छेन पन तमे एड करीशको छो तो जे नाथी विदेशो सुधी पन गुजरात्नों ना मोखर स्थान पामे छे येवार खमण डोकला क्या आजे नाइलोन खमण में तमने एकदम पर्फेक रिते सिखवया छे तो फ्रेंड्स तमने आमदा बदनी रेसी पी केवी लागी छे जो सारी लागी होए तो बदुमा बदु शेर करो तो फरी मली शुआ आए वी जे कुप्यों गिरेसी पी सा थे त्या सुध्याओ जो जे शिक रश्नी